हेलो फ्रेंड्स, तो आज का हमारा डाउट का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। चलो देखते हैं कि क्या पूछा है इस क्वेश्चन में। ठीक है, अब ठीक है, हाँ, the figure that is not a direct manifestation of the quantum nature of atoms is. Question है JEE Main 2020 का, 2020 का। ठीक है, पहला ऑप्शन यहाँ पे इंक्रीजिंग वेवलेंथ और एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम बना रखा है। दूसरा है इंटरनल एनर्जी ऑफ आर्गन और टेम्परेचर के में। तीसरा अगर हम देखते हैं तो ये बनता है हमें intensity of black body radiation और वेवलेंथ में। चौथा हम देखते हैं kinetic energy of photo electrons और फ्रीक्वेंसी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन। तो चारों ही हैं, इन चारों को हम देख लेते हैं कि कौन कौन सा किससे किससे रिलेटेड है। Let's see. तो अगर हम देखते हैं पहला, तो पहला वो किसके बारे में दे रखा है, एक यहाँ पे हमारे पास वेवलेंथ है और यहाँ पे हमारे पास है स्पेक्ट्रम, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। ठीक है, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम, एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम। मैं इसको बना नहीं रहा, मैं आपको कुछ थोड़ा दिखा रहा हूँ। देखो तो यहाँ पे स्पेक्ट्रम की बात हो रही है और स्पेक्ट्रम मतलब कि क्या, कि ये Atomic spectra ही होगा। ठीक है, तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ इस पे कौन सा कॉन्सेप्ट है हमारा, कॉन्सेप्ट देखनी है बस हमें। यहाँ पे Atomic spectra वाला कॉन्सेप्ट लग रहा है पहले ऑप्शन में। ठीक है, दूसरा अगर हम देखते हैं सेकंड ऑप्शन, ये हमारा फर्स्ट था। सेकंड ऑप्शन में हम देखते हैं तो हमारे पास ये दे रखा है ग्राफ एट टेम्परेचर, टेम्परेचर के बीच में और इंटरनल, और क्या है इंटरनल एनर्जी ऑफ किसकी, आर्गन की। ठीक है, कुछ इस तरह से ग्राफ ये दे रखा है ना। ठीक है, दे रखा है। हम यहाँ क्या देख सकते हैं कि यहाँ पे वही गैस की बात हो रही है, तो गैस है तो ये कौन सी, ये क्या दिखा रहा है गैस, ये टेम्परेचर। तो जैसे जैसे हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो जो इंटरनल एनर्जी है वो आर्गन की बढ़ती जा रही है। तो ये कौन एक्सप्लेन करता है, ये आता है kinetic theory, kinetic theory of gases, इसके अंडर आता है ये कॉन्सेप्ट। क्यों आता है, क्योंकि आप यहाँ क्लियरली देख भी सकते हो कि भाई टेम्परेचर बढ़ेगा, इंटरनल एनर्जी बढ़ रही है, मतलब क्या कि काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है ना, क्योंकि उसमें जो मॉलिक्यूल्स है वो एक दूसरे से दूर होने लग जाएंगे, एक कंटेनर के अंदर भी होंगे तो भी। तीसरा हमें पता है क्या, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, इंटेंसिटी है किसकी, ब्लैक बॉडी रेडिएशन की। जो ब्लैक बॉडी रेडिएशन है उसकी इंटेंसिटी है, ब्लैक बॉडी रेडिएशन की इंटेंसिटी। और इधर क्या है हमारे पास, लैम्डा वेवलेंथ। तो ये कुछ ग्राफ इस तरह से कुछ दे रखा है, ये कुछ दे रखा है, कोई नहीं, हमें ग्राफ से कोई मतलब नहीं है। हम यहाँ से क्या कह सकते हैं कि भाई लैम्डा का कॉन्सेप्ट आ रहा है, मतलब कि कोई हमने वे-, कोई हमने रेडिएशन इंसिडेंट की है। और ब्लैक बॉडी रेडिएशन का क्या है, ब्लैक बॉडी रेडिएशन एक ऐसी बॉडी है जो कि हर तरह की जो वो है, क्या कहते हैं उसको, रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेती है, किसी भी फ्रीक्वेंसी की हो, किसी भी वेवलेंथ की हो। तो ये हमारा किस कॉन्सेप्ट के अंदर आता है, ब्लैक बॉडी रेडिएशन। ये खुद ही एक नाम है, ब्लैक बॉडी नाम भी है और ये कॉन्सेप्ट भी है रेडिएशन। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट हो गया। अब एक लास्ट है उसको भी देख लेते हैं, फटाफट से क्वेश्चन को करते हैं बाइंड अप।
फोर्थ है हमारा, यहाँ पे देख सकते हैं ये काइनेटिक एनर्जी किसका, वो भी फोटो इलेक्ट्रॉन्स, फोटो इलेक्ट्रॉन्स का काइनेटिक एनर्जी है। और यहाँ पे क्या भैया फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी ऑफ, एक minute, frequency of incident radiation, ठीक है, यही तो है। यहाँ पे कुछ इसका इस तरह से ग्राफ दे रखा है, तीन एलिमेंट्स दे रखे हैं, उनके लिखने की कोई जरूरत है नहीं। यहाँ से हम क्या देख सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी है फोटो इलेक्ट्रॉन्स की, मतलब कि क्या है, फोटो इलेक्ट्रॉन्स हो रही है। कब आता है, फ्रीक्वेंसी कर रही है इंसिडेंट की। जब भी हम कोई इंसिडेंट रे डाल दें किसी भी मेटल पे तो उससे इलेक्ट्रॉन्स निकलती है ना, तो ये किसके अंदर आता है, ये आता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के अंदर, होता है ना ये कॉन्सेप्ट, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के अंदर। तो हमें क्या देखना था, इसमें जो डायरेक्ट मैनिफेस्टेशन नहीं है क्वांटम नेचर ऑफ एटम का। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तो भाई सीधा सीधा है, क्योंकि हम जैसे डालते हैं तो क्वांटम नेचर में क्या होता है, इंटीग्रल इलेक्ट्रॉन्स जाते हैं, तो इंटीग्रल इलेक्ट्रॉन्स ही है ना ये, ठीक है, तो ये हमारा ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं ब्लैक बॉडी रेडिएशन, तो इसमें भी कुछ ऐसा ही है, इसमें वेवलेंथ का कॉन्सेप्ट आ रहा है। तो हमने कोई इंसिडेंट एक वेवलेंथ डाली जिससे कि ये हमारा ब्लैक बॉडी रेडिएशन हो रहा है, जो कि इस तरह से हमारी कम वेवलेंथ है तो ये है, और ज़्यादा है तो इंटेंसिटी इस तरह से हो रही है, ठीक है, ये कुछ टेम्परेचर पे भी है। और यहाँ पे अगर हम देखते हैं थर्ड में, थर्ड में हमें क्लियरली दिख रहा है, यहाँ पे ना तो कोई वेवलेंथ की बात हो रही, ना ही कोई फ्रीक्वेंसी की हो रही, ना ही कोई ऐसा हो रही है Atomic spectra है, कुछ एमिशन हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा ना। यहाँ पे इंटरनल एनर्जी की बात हो रही है, किसकी, वो भी आर्गन की, आर्गन मतलब गैस, गैस के अंदर टेम्परेचर से। तो ये हमने इस चैप्टर में अगर हम देखते हैं तो इस चैप्टर में पढ़ा ही नहीं है कुछ ऐसा, क्वांटम नेचर के अंदर ऐसा कुछ पढ़ा ही नहीं है, तो इसलिए ये हमारा अलग है, ये वाला ग्राफ हमारा अलग है। और जो है ऊपर वाला वो आपको पता है एटॉमिक स्पेक्ट्रम, वो भी आता है हमारे इसी के अंदर, एब्जॉर्प्शन और एमिशन स्पेक्ट्रम, दो स्पेक्ट्रम होते हैं ना वो। तो हमारा इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। तो चलो ऑप्शन को टिक कर देते हैं और वीडियो कर देते हैं फिर एंड। तो हमारा हो गया ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर, और ये हमारा डाउट का क्वेश्चन हो चुका है solve. So that's all for this doubt question. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए क्वेश्चन सॉल्व करते रहिए, जो डाउट बनेंगे वो इस चैनल पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। आपका इसका, आपको इसका सोल्यूशन मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक में जाके आप देख सकते हो। So thank you so much for watching this video, till then bye bye, take care.